नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Market Report. आइए बात करते हैं Silver MCX की। दोस्तों, अभी आपकी स्क्रीन के सामने Silver MCX का चार्ट है जिसमें मैंने पाँच मिनट के टाइम फ्रेम को लगाया हुआ है और इसमें जिस तरीके की मूवमेंट लास्ट ट्रेडिंग सेशन में रही और अभी जो करंट लाइव मार्केट चल रहा है, इसे देखते हुए हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि आने वाले टाइम में, आने वाले सेशन में वो कौन से प्राइस लेवल है जो इसमें सपोर्ट और रेजिस्टेंस का काम करेंगे और उन्हें देखते हुए हमारा आगे का क्या व्यू है, कि क्या हमें बाइंग करनी चाहिए, सेलिंग करनी चाहिए या थोड़ा सा वेट करना चाहिए किसी भी ट्रेड में एंटर करने से पहले। तो आइए शुरू करते हैं पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे Silver MCX का चार्ट। दोस्तों, यहाँ हमने देखा लास्ट ट्रेडिंग सेशन में मार्केट में एक साइडवेज ट्रेंड चल रहा था इवनिंग सेशन तक, जिसमें हम एक चीज़ को डिस्कस कर रहे थे कि अब एक लास्ट एक ही प्राइस बचा है इस टाइम, जो एक तरीके से सिल्वर में जो ट्रेडिंग चल रही थी वो आईसीयू में थी और अगर सिक्सटी थाउजेंड भी ब्रेक हो जाता तो हम उसे डेड डिक्लेयर कर देते। एक तरीके से इस तरीके का एक सिनेरियो इसमें बना हुआ था। तो एक लास्ट होप जो सिगरेट, वो सिगरेट कह रहा हूँ, सिल्वर में आ, बना हुआ था वो सिक्सटी थाउजेंड का था। यहाँ से प्राइसेस में एक इवनिंग सेशन स्टार्ट होते ही मार्केट में एक अपसाइड मूवमेंट आई और प्राइसेस जो थे वो कहीं ना कहीं सिक्सटी वन थाउजेंड के ऊपर अपने आप को सक्सेसफुली होल्ड करने में कामयाब रहे और ये एक्सपेक्टेशन बनने लगी कि एटलीस्ट मार्केट ने अब एक जो रिकवरी दिखाई है उसे अगर मार्केट होल्ड करता है तो सिल्वर में कहीं ना कहीं ये जो डाउन साइड का ट्रेंड है जो बहुत ज़्यादा स्ट्रांगली जिसने अभी कई सारे जो ट्रेडर्स हैं उनका पेशेंस लूज़ करने में काफ़ी हेल्प करी है। बहुत ही मुश्किल से और बहुत ही कम ट्रेडर्स ऐसे हैं जो इस चीज़ से भी फाइट करने के लिए बहुत कंफर्टेबल है, ठीक है। तो ये चीज़ थी मार्केट में। एक्सपेक्टेशन तो ये थी कि मार्केट में सिल्वर की opening positive, flat to positive हो सकती है, हुआ भी ऐसा ही और मार्केट ने उस चीज़ को अभी तक कंटिन्यू करा हुआ है। मॉर्निंग से अभी तक मार्केट में एक स्ट्रेंथ बनी हुई है। प्राइसेस अभी ये देखते हैं कि क्या इंट्राडे में कुछ हल्की सी करेक्शन देखने को मिलेगी या प्राइसेस यहीं से ऊपर जाते रहेंगे या कि कुछ और हमें एक ट्रेडिंग पैटर्न देखने को मिले, ठीक है। तो इन सब चीज़ों के लिए भी थोड़ा सा और चार्ट हम देखते हैं। और एक चीज़ जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट अभी सिल्वर में नज़र आ रही है वो ये कि सिल्वर ने एक रिकवरी दिखाई है। इससे पहले एक दिन और था वो काफ़ी ज़्यादा एक उम्मीद जगी थी, अभी फिर से कुछ ऐसा ही है कि मार्केट ने फ्राइडे का सेशन जैसा किया तो मार्केट में वापस एक होप नज़र आया कि प्राइसेस जो है वो बॉटम आउट कर चुके हैं और प्राइसेस जो है वो सक्सेसफुली जिस रेंज में होल्ड हो रखे हैं तो वापस नीचे में अपने लोएस्ट लेवल को टच करना, जो इसने सिक्सटी थाउजेंड थ्री हंड्रेड के आसपास का शायद कुछ टच किया है, उस प्राइस को टच करना अब सिल्वर के लिए अभी मुश्किल है। और वो कंफर्म कब होगा? जब बहुत ज़्यादा हमें ये लगने लग जाए कि नहीं अब तो बिल्कुल ही पॉसिबल लग नहीं रहा, उस प्राइस के लिए भी हम हम डिस्कस करेंगे।
और आगे चलते हैं पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे। यहाँ पर अगर हम देखें तो सिल्वर के प्राइसेस में एक करेक्शन और करेक्शन, और जो इसमें एक लोएस्ट प्राइस टच हुआ था उसे एक बार देख लेते हैं हम, वो था sixty thousand four three twenty two, ठीक है। Sixty thousand three twenty two के एक लोएस्ट प्राइस को टच करने के बाद सिल्वर में कुछ इस तरीके का पैटर्न और सिल्वर में एक अपसाइड, और ये अभी अपने लोएस्ट लेवल से थाउजेंड पॉइंट ऊपर है। इससे पहले जहाँ पर थोड़ी सी एक स्ट्रेंथ देखी गई थी वो यहाँ का कुछ प्राइस था, ठीक है। इस, इसे भी मार्केट ने फिर से एक, एक और डिप दिखाया और प्राइसेस जो थे वो कहीं ना कहीं एक सेंटिमेंट्स के साथ फाइट कर रहे हैं जो ट्रेडर्स हैं उनके, कि बा-, बार बार सिल्वर में एक फ्रेश लो लग रहा है कितने भी ऊपर जाने के बाद। यहाँ पर ज़रूर एक इस तरीके का एक पैटर्न रहा, एक्चुअली यहाँ पर था, ये मैं गलत बता गया इस जगह, यहाँ तो डाउन साइड के इंडिकेशन बने हुए थे, यहाँ पर था sixty one thousand five three hundred के ऊपर जब मार्केट ट्रेड कर रहा था उस टाइम सिक्सटी टू थाउजेंड को भी टच किया, उसके बाद मार्केट में करेक्शन आई थी, ठीक है। इस प्राइस की मैं बात कर रहा हूँ। ये करेक्शन आना एक अनएक्सपेक्टेड बिहेवियर था। वापस एक स्ट्रेंथ नज़र आ रही है। अभी खैर उस लेवल को मार्केट ने ब्रेक नहीं करा, उस लेवल की भी अभी हम बात करेंगे जिसके ऊपर मार्केट में थोड़ा सा एक अच्छा इंडिकेशन नज़र आने लग जाएगा। यहाँ पर अगर हम देखें तो सिल्वर के प्राइसेस में एक करेक्शन, साइडवेज ट्रेंड, यहाँ पर मार्केट ने सिक्सटी टू थाउजेंड फोर्टी का हाइट दिखाया, यहाँ से मार्केट फिर करेक्ट हुआ sixty thousand three twenty two का लो, मार्केट में अब रिकवरी आ रही है ऑलमोस्ट इस पूरी की पूरी रेंज का, ठीक है, फिफ्टी परसेंट मार्केट जो है वो कवर कर चुका है। दो हज़ार पॉइंट की करेक्शन जिसमें हज़ार पॉइंट मार्केट रिकवर कर चुका है, ये बहुत अच्छा साइन है और यहाँ पर मार्केट सस्टेन कर रहा है, ये अच्छा साइन है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं जो सेंटिमेंट्स हैं वो थोड़े से ज़्यादा पॉजिटिव ज़्यादा हैं एज़ कंपेयर टू निगेटिव, ठीक है। थोड़ा सा और आगे चलते हैं चार घंटे के टाइम फ्रेम पे। यहाँ पर अगर हम देखें तो सिल्वर के प्राइसेस में एक अच्छी स्ट्रेंथ थी, प्राइसेस नीचे आए, वापस स्ट्रेंथ, कंसोलिडेशन, धीरे धीरे प्राइसेस निगेटिव, एक डिप, प्राइसेस नीचे, यहाँ से रिकवरी sixty one thousand three fifty five. आज का ट्रेंड मार्केट में ये भी डिसाइड कर सकता है कि क्या अब मार्केट में वापस चांसेस उस चीज़ के बनेंगे कि मार्केट नीचे जाएगा या नहीं बनेंगे। अभी ओ, जब से मार्केट ओपन हुआ है एक बहुत स्लो ट्रेडिंग चल रही है, गोल्ड में भी सिल्वर में भी, और गोल्ड में ख़ास तौर से U S D I N R नीचे आया, वहाँ से रिकवरी दिखा गया, जिसकी वजह से गोल्ड में वापस एक सपोर्ट बना हुआ है और प्राइसेस जो है होल्ड हो रखे हैं। इसका इम्पैक्ट U S D I N R का सिल्वर पे भी पड़ता है कन्वर्जन रेट की वजह से। आप ये मान के चलिए कि Silver USD flat trading चल रही है तो silver M USD NR में एक अच्छी तेज़ी है तो सिल्वर का प्राइस धीरे धीरे थोड़ा सा ऊपर जाता रहेगा, ठीक है। यूएसडी एनआर में एक तेज़ी रहेगी, उसके कन्वर्जन रेट की वजह से Silver MCX का प्राइस धीरे धीरे ऊपर आता रहेगा, सिल्वर यूएसडी के फ्लैट ट्रेडिंग के बावजूद भी। तो उसका थोड़ा सा एक सपोर्ट मिला रहता है, पर फंडामेंटली ये चीज़ सिल्वर के अगेंस्ट है कि यूएसडी एनआर में अगर तेज़ी रहेगी तो सिल्वर के प्राइस जो हैं वो थोड़ा सा एक सेलिंग प्रेशर फेस करते रहते हैं। पर अगर लेवल्स ब्रेक होते रहेंगे तो कोई सेलिंग प्रेशर नहीं रहेगा और मार्केट में एक सेलिंग की जगह एक बाइंग बननी शुरू होगी। और आगे चलते हैं डेली टाइम फ्रेम पे। यहाँ पर अगर हम देखें तो मार्केट में एक करेक्शन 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 करेक्शन, वहाँ से स्ट्रेंथ स्ट्रेंथ, वापस प्राइसेस नीचे, ये अपने उस सपोर्ट लेवल पे हैं जहाँ से अगर ये मार्केट सपोर्ट ले लेता है और प्राइसेस थोड़ा सा ये और अपसाइड दिखा देते हैं। जो इसमें एक रिवर्सल का लेवल है ना, वो भी बहुत ज़्यादा करीब है अभी इस टाइम कि सिल्वर में अगर थोड़ी सी भी एक अच्छे से स्ट्रेंथ दिख गई तो वो रिवर्सल लेवल भी ब्रेक होगा और प्राइसेस जो है वो बहुत स्ट्रांगली ऊपर की तरफ जाने की कोशिश कर सकते हैं। उन लेवल्स की अभी हम बात करते हैं, ठीक है। अभी जिस तरीके का एक पैटर्न बन रहा है, ये कुछ रेंज है जिसमें सिल्वर में एक इंट्राडे एक मूवमेंट चलती रह सकती है अगले दो तीन दिन एटलीस्ट। मेरे ख्याल से एफ ओ एम सी का एक इंतज़ार है अभी मार्केट को, तो वो एक बार इंटरेस्ट रेट को लेकर एक बार डिसीज़न आ जाए या उससे पहले लेवल ब्रेक हो जाए, इन दोनों में से कोई भी चीज़ हो जो सिल्वर में एक क्लैरिटी ला पाएगी कि प्राइसेस अब ऊपर की साइड ही जाएंगे। पर फिर भी उससे पहले जो जो लेवल्स हैं उन्हें हम ध्यान में रखते हैं और उसके लिए हम चलते हैं एक घंटे के टाइम फ्रेम पे। यहाँ पर अगर हम देखें तो सिल्वर के प्राइसेस में एक सपोर्ट मिला हुआ है, ठीक है, इस चीज़ को इग्नोर नहीं कर सकते। जो पहला प्राइस जो इंट्राडे में थोड़ी सी वीकनेस ला सकता है वो प्राइस है sixty thousand nine hundred eighty के नीचे मार्केट का आना, ठीक है। सिक्सटी वन थाउजेंड को ब्रेक करते ही इसमें थोड़ी सी वीकनेस आ जाएगी। अगर आपकी कोई भी होल्डिंग है तो आप मतलब इंट्राडे में ट्रेड कर रहे हैं तो आपको यहाँ इस प्राइस का ध्यान रखना चाहिए। इसके ऊपर जब तक प्राइसेस मेंटेन है, होल्ड है, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। पर अगर ये प्राइस ब्रेक होता है तो थोड़ा सा एक कंसर्न आ जाएगा, फिर आपके पास ये प्राइस रहेगा और सिक्सटी थाउजेंड के तो ब्रेक होने के फिर आ, बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। मार्केट ने एक के बाद एक लो टच किए हैं, यहाँ के बाद यहाँ, यहाँ के बाद यहाँ, यहाँ के बाद यहाँ, ये पांच लो टच किए हैं और जिसमें सिक्सटी थाउजेंड की हम बात करते थे वो प्राइस अभी भी टच नहीं किया। तो ये भी एक साइन है कि वो बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल अभी तक बना हुआ है। ऊपर में हम जिन लेवल की बात कर रहे हैं सिक्सटी वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड, इसकी हम बात कर रहे हैं फ्राइडे के सेशन से कि ये प्राइस अगर आज ब्रेक हो गया, मतलब कल उस दिन बात कर रहे थे, तो मार्केट में एक स्ट्रेंथ, एक रिकवरी के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बन जाएंगे, जिसकी उम्मीद है कि शायद आज ब्रेक हो जाएगा और मार्केट का इसके ऊपर सस्टेन करना ज़रूरी है। पर ये प्राइस पूरी तरीके से इम्पॉर्टेंट नहीं है।
हालांकि प्राइसेस आ जाएंगे, एक अच्छी स्ट्रेंथ के इंडिकेशन ज़रूर हैं, पर प्राइसेस में उतनी स्ट्रेंथ आ जाए कि फेड मीटिंग को भी ये बिल्कुल सरपास करके आगे निकल निकल जाए, ऐसा कहना थोड़ा सा मुश्किल है। नेक्स्ट प्राइस है सिक्सटी टू थाउजेंड, ठीक है, यहाँ से जस्ट पाँच सौ रुपये ऊपर। ये प्राइस थोड़ा सा ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसका ब्रेक करना फेड मीटिंग को भी हम इग्नोर करने का एक बार रिस्क ले सकते हैं, उससे पहले नहीं। जहाँ रिवर्सल है वो प्राइस कौन सा है? वो प्राइस है six three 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 three, तिरसठ हज़ार तीन सौ तैंतीस। इस प्राइस के ऊपर सिल्वर की कोई भी क्लोजिंग या sustainability for more than six to eight hours, ये इसमें एक ऐसी स्ट्रेंथ ले आएगी कि फिर सिल्वर के प्राइसेस में हम कोई डाउन साइड की एक्सपेक्टेशन नहीं करेंगे और प्राइसेस बहुत सक्सेसफुली, बहुत ईजिली एक अपसाइड डायरेक्शन में मूव करते रहेंगे। तो कहीं ना कहीं ये वाला प्राइस बहुत ज़्यादा नज़दीक भी है, क्योंकि अभी के प्राइस से अगर हम देखें तो सिर्फ दो हज़ार रुपये की एक तेज़ी है और इसके बाद जो इंडिकेशन होंगे वो हम सिर्फ फिर सिर्फ बात करेंगे या तो साठ हज़ार का स्टॉप लॉस लेके हम एटलीस्ट सिक्सटी सेवन थाउजेंड के प्राइस की बात करेंगे, ठीक है, एटलीस्ट। तो ये कुछ लेवल्स हैं जो अभी हमारे सामने नज़र आ रहे हैं, जिसमें sixty one thousand five hundred पहला लेवल है, सिक्सटी टू थाउजेंड दूसरा और six six sixty three three thirty three तीसरा लेवल, ठीक है। तीसरे के बाद होने ब्रेक होने के बाद मार्केट में अच्छी स्ट्रेंथ है, हर रिस्क से तो बाहर बहुत पहले हो चुके होंगे, एक स्ट्रेंथ एक अलग से आ जाएगी। तो दोस्तों ये था मेरा Silver MCX पे अभी का वीडियो। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, बने रहिए मेरे साथ, देखते रहिए Market Report. धन्यवाद।